हालो योट्यूब फामली आप सब लोग बढ़िया होंगे अच्छे होंगे और मज़े में होंगे हम डोग भी सही हैं यहां पर थोड़ी सी बात आप लोग उसे करनी थी कुछ कोश्यंस थे मेरे आप लोगों के लिए आज में वैसे कोई वीडीयो बनाने वाली नहीं थी थोड़ा सा बात किसी मैटर में कुछछी जरूरी मैटर में करना चाहरी थी इसलिए कि मैंने आज काई वीडियो शूट कर रही हूं और आप लोगों से गुजारिश है मेरी कि इस वीडियो को पूरा देखिए कि मुझे अपना वीवार्स बढ़ाना है या कुछ और करना है इसलिए बिकाज जो यह टॉपिक है वह बहुत ज़गा सैंसिटिव है तो मेरी कुछ कोशन्स है जो आप लोगों को आंसर करने है आज सबसे पहले तो यही चीज़ है कि आप मुझे इस चीज का जवाब दीजे कि आपको जो घर में सर्वेसिज मिलती हैं सर्वेसिज मतलब बहन ने पानी दे दिया माने खाना दे दिया पापने फीज दे दिदी everything सब कुछ आपको करा कराया मिल जाता है यह सारी लगजरी छोड़कर आपको कोई कहे कि आपसे लगजरी बहुं से जैएगी और आपको कहीं और जाना है तो आपके रeक्शिण कैसे होंगे definitely ऐसी होंगे हाँ और होनी भी चाहिए ऐसे रेक्शन क्योंकि कोई भी अपनी लगजरी की लाइफ क्यों देगा भई क्यों छोड़ेगा आज जो मुझे बात करनी है वो बात करनी है मुझे यूक्रेंड में पसे हुए बच्चों की बहुत पुराना टॉपिक लगेगा आप लोगों को और शया किसी को इतना फर्क नहीं पड़ता बट पिछले दो तीन दिन से मुझे बहुत जादा अफसोस हो रहा है और बहुत गुस्सा भी आ रहा है और उसके पीछे रीजन यह है कि वो बच्चे कहीं के भी हो इंडिया के हो या कहीं के भी हो इंसान तो सबसे पहले इंसान होता है वो बच्चे वहाँ पे भसे हुए हैं वीडियोź में हेल्प मांग रहा हैं उनके पैरेंटस की हालत बहुत बुरी है खुद मेरे भी रिलेटिस में से दो-तीन डोगों के बच्चे हैं एसी सीच्पेशन में भी हमारी so-called society हमारी सोसाइटी में कुछ लोग ऐसे हैं जोकि इ सिच्वेशन आईगी तो क्या होगा बस ऐसे लोगों को टॉपिक मिलना चाहिए बात करने के लिए सोशल मीडिया पर मैंने दो से तीन नील पहले एक कनवर्सेशन देखा किसी माडम का वो कनवर्सेशन था नाम तो मैंने लेना चाहूंगी तो उन्होंने बड़ा लंबा चोड़ा सा एक भाशर दिया हुआ था कि यूकरेन के जो बच्चे फसे हुए हैं वो क्यों फसे हैं वो गए क्यों थे पढ़ने के लिए और विदेश जाने की तो बहुत जादा लगी हुई थी माबाबों को भी भेजने की बहुत लगी हुई थी तब तो विदेश जादा खुश्चूरत लगता था यूकरेन जादा अच्छा लगता था भारत में 100 कीड़े थे और ऐसे लोगों की हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं मनती है अब खुद गए हैं तो खुद निकल कर आएं ऐसी इतनी सारी फालतो और वहियात बाते उसमें थी और लोग बात भी कर रहे थे उसका अंसर भी दे रहे थे बट ये बात निकली क्यों ये बात इसलिए निकली क्योंके हम लोग कभी भी अपने आपको एक दूसरे इंसान की सिचुएशन पर रखके देखते ही नहीं है बस हमें अपनी एक फ्रेस्टेशन निकालने से मतलब ना हमें उस पर्सन की सिचुएशन पता पर्सन की सिचुएशन मतलब उनी स्टुडेंट्स को जो अलड़ी मौत के मूँ में हैं उनके पर जो यहां पर मौत के मूँ में जो बच्चे हैं उनकी बाते सुन सुनकर उनकी हालत बुरी है, किसी के फादर को हार्ट अटेक आ गया, किसी के हर में कोई प्रॉब्लम हो रही है, बट हमें तो बुराई करने से मतला, ये पता नहीं है कि सिच्वेशन क्या है क्या नहीं है बट हम उन बच्चों को ही गुनागार ठहरा देते हैं, जो इस चीज के पर सवाल उठा रहे हैं, मैं उनसे पूछना चाती हूँ, क्या उन लोगों ने कभी उन स्टुडेंट की स्ट्रगल लाइफ देखी है कि स्टुडेंट्स कैसे रहते हैं वहाँ पर, जितने एश में आपके बच्चे रहते हैं का मोट खराब होता है, तो आप पचास पहाड उठा लेते हो सर पर और वो जो बच्चे महाँ पर फसे हुए हैं, वो अपनी जिन्दगी इंडिपेंडन जीते हैं वो खुद मुखतार हैं अपनी जिन्दगी के वो यहाँ आते हैं उच में से जादा अतर पैरेंट्स तो लोन लेकर अपने बच्चों को बहर भेजते हैं तो डेफिनिटली वो एश्की जिन्दगी तो यहाँ आपकर जीते नहीं है और हमारे जैसे लोग भी एश्की जिन्दगी जीते नहीं क्योंकि सब कुछ तो वहाँ छोड़ कर आए तो बात अगर इस्टोडिन की करें तो वो एश्की जिन्दगी वहाँ नहीं जीते हैं यहाँ आका जो मैं खुद देखती हूँ यह मैं कैनेडा का बता रही हूँ और खाली मैं कैनेडा में फर्स टाइम नहीं आई मैं से पहले भी जर्मनी में भी रह चुकी हूँ लंडन भी जा चुकी हूँ और जहाँ मेरा खुद का एक्स्प्रियंस है हर जगा बच्चे जहाँ पर भी अब्रोड स्टाडी के लिए जाते हैं वहाँ पर बच्चे पार-टाइम जौब करते हैं पार-टाइम जौब करते हैं अपना खाना खुद बनाते हैं वुखार आते हैं तो कोई पूछने वाला नहीं होता उनके पास कुछ नहीं होता सबसे बड़ी चीज उनके उपधर एक फिक्रात का एक responsibility का टोकरा सरके उपर होता है कि हमारे माबाब ने हमें यहाँ पर भेजा है तो हमें वो जिम्मेदारी निभानी है और उनके सपने पूरे करने हैं तो अगर वो बच्चे बाहर आ गए तो उसमें यह कहां से बात आ गई वो बच्चे स्टड़ी के लिए बाहर चले गए युक्रेन में स्टड़ी का खर्चा 30 से 35 लाग है पूरे उसका MBBS का वहीं पर अगर आम बात करें तो हमारी कंट्री में MBBS का यह कॉलिज के अडमिशन और बाकि सेमिस्टर वाइस यह सारी चीजे चलती रहती है नहीं है किसी का बजट और क्या अतनी सिट्स है महाँ पर तो कम से कम इस चीज को तो दिहान में रखते वे बोलिए किसी की इस टाइमिंग पे इतनी सारी प्रॉब्लम्स हो कर गई है उनी स्टुडेंट्स के साथ ओनी स्टुडेंट्स को भी हमारी ज़रूरत है ऐसे टाइमिंग पे भी हम ऐसी नॉंसिंस बाते कर रहे है कहीं तो मुवद रखे एक फैमिली आपरोड में आकर रह रही है या बच्चा स्टडी के लिए आया है तो इसका मतलब यह बिलकुल नहीं है कि वो बच्चा अपनी कंट्री से प्यार नहीं करता उसके पीछे के आप रिजन्स देखिए उसके पीछे के आप कौजिस देखिए कि कौनसे ऐसे रिजन है कौनसे ऐसी मजबूरी है कि बच्चा ये फैमिली अपने घरवालों को छोड़ का दूसरी जगा पर जा रहे हैं तो बच्चे अगर पढ़ाई करने के लिए बाहर आए भी है तो बच्चे जाएंगे वो वो डॉक्टर्स बनके इंडिया ही जाएंगे वो इंडिया के जो अभी इतने जादा डॉक्टर्स की कमी है वो उसको ही फुल्फिल करेंगे तो उसके पीछे के कुछ पॉजिटिव पॉइंट भी देख लीजे ये नेगेटिविटी मत फिलाईए ये बहुत गलत वात है ये सारी नेगेटिविटी फिलाना बहुत जादा प्लीज एगर आपकुछ अच्छा नहीं कर सकते न, तो किसी के बारे में बुरा भी मत कीजिए अगर आप उनकी फैमिलीज को उन बच्चो को सपोर्ट नहीं नहीं कर सकते तो प्लीज ओगऑट से आप उनको इतना अंडरीश्टिमीट BE Навिये मैंने शुरू में भी कहा, मैं ये वीडियो नहीं बनाने माली थी, ये वीडियो सिर्फ मैंने इसलिए बनाया, क्योंकि उस conversation को पढ़के मुझे बहुत गुसा आया, और मैंने भी उस पर tweet किया, कि कैसे आप बोल सकती हो, वहाँ बच्चे अगर बोल रहे हैं हमारे help के लिए, आप help करने नहीं जा रहे हैं, आप जहाँ लेके प्लेन लेके नहीं जा रहे हो, तो कम से कम आप move on कर तो रहो, कम से कम आप ये तो मत बोला, तुम गए क्यों थे, कल को अगर आपका बच्चा किसी गढ़े में गिर जाता है, तो बच्चे को नहीं निकालेंगे आप, बच्चे को उस गढ़े में अपने गिरे रहने देंगे, कि तुम्हें बोला था या तुमने देखा था गढ़ा है, तो तुम्हारी सजाई है कि तुम इस गढ़े में गिरे रहो, यकीना थोड़ा सा डा को जादा वाक्त ना लेते हुए मैं वीडियो को यहीं वाइंड आप करती हूं और आप लोग कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि आप लोग मेरी बात से इत्तफाक रखते हैं मेरी बात से सहमत हैं ऐसा होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए क्योंकि आज सिरिफ वो बच्चे ह कल को मैं वीडिव बढ़ेगी मेरी दो बच्चे है आपकी भी बहन भाइ होंगे हर किसी के पास कोई ना कोई ऐसा होगा जो बाहर जाएगा ठीक है तो क्या कल को आप में ऐसे किसी के बच्ची के साथ जब ऐसे कमेंट साएंगे तो आप लोग तब भी ऐसे ही चूप रहेंगे आप लोग मुझे बताईएगा मैं आप लोग के कमेंट का इंतिजार करूँगी और आप लोग के मैफिच का मैं आंसर करूँगी और हो सगेगा तो मैं लाइव आप लोगों को उसका अज़र करूगी तब तक के लिए चलिए बाई टेक क्या